अभी कितने सरकार को बने हुए कितने दिन हुए हैं और ये जंगल राज आ गया, चार महीने में ही जंगल राज आ गया है। दिन दहाड़े लोग मार रहे हैं और सिर्फ यही नहीं है, ये पूरे बिहार में हो रहा है।
मीडिया के द्वारा शराब माफिया को एक्सपोज किया जाता है, जो कि ये प्रशासन की काम है। उसके बाद अगर कहीं से भी अगर मीडिया के द्वारा एक्सपोज किया जाता है तो उनके ऊपर जो है टोंट कसा जाता है, प्रशासन के द्वारा दबाव दिया जाता है, एफआईआर दर्ज किया जाता है। इस संबंध में आप क्या कहना चाहेंगे?
ये तो सरेआम गलत है। लोग, जनता, मीडिया जो भी है वो सरकार का भला चाहती है। वो चाह, आपने ही कहा है, आपका ही कहना है कि अगर कहीं शराब बिक रहा है, कहीं बन रहा है तो आप उसको पुलिस में बताइए। तो आप उसी के अगेंस्ट कार्रवाई कैसे कर सकते हैं? आप उसी को कैसे मार सकते हैं? ये क्या ये ये शासन है? ये जंगल राज नहीं तो और क्या है? आप देखिए, हम लोग तो भाई ऊपर जाके अपना शिकायत दर्ज करा सकते हैं, लेकिन हमारी शिकायत कोई सुनने वाला अभी इस प्रशासन में नहीं है। ये हम खुल के बोल रहे हैं। मैं स्वर्णा सिंह हूँ, मैं गौरा बौराम की एमएलए हूँ, विधायक हूँ और यहाँ के स्थानीय जो चल रहा है उसी के विरोध में, जो प्रशासन के विरोध में, आपने जैसा कहा, मैंने सुना, भाई प्रेस मीडिया वाले लोग तो कहते ही हैं कि आप आए हैं फ़ोटो खिंचवाने, ये ये करने। हम लोग जनप्रतिनिधि हैं, एक तो एक तो है नहीं, हम लोग जनता में घूम घूम के एक का नहीं सबका, हम लोग का सबके सम, प्रॉब्लम का समाधान करना है। तो सबसे पहले तो हम यही बोलेंगे कि यहाँ पे जो विरोध में बैठे हैं, तेईसवां दिन हो गया। अगर आप कुछ सवाल करना चाहते तो कर पूछ सकते हैं। देखिए, पहले ये तो तेईसवां दिन है विरोध का, और ऐसा नहीं है कि हमको पता नहीं था। हम यहाँ पे भी आए, हम वहाँ से लोगों से मिले। हम सिर्फ ये कहना चाहते हैं कि हम ये लोग जो धरना पे कर बैठे हुए हैं वो प्रशासन के विरोध है। ये सरकार क्या कर रही है? और ऐसा नहीं कि हम हम लोग हम लोग दौड़ नहीं रहे हैं, हम लोग सब जिससे मिल सकते हैं, जिस लोग से मिल करके और इस कार्रवाई, इस जो हुआ है वहाँ घटना, उसका समाधान कराने का हम कोशिश कर रहे हैं। हम ये कर रहे हैं कि आज दो साल हो गया हमको बने हुए, लेकिन दो साल में ऐसे पहली बार ये घटना हुई है जो कि घर में घुस के पुलिस, प्रशासन और लोगों को मारी है। ऐसा क्यों? ये क्या दिखाना चाहते हैं? और ऊपर तक बात करने पे मेरी तो एसपी से भी बात हुई, लेकिन यहाँ का बिल्कुल ही ख़त्म है प्रशासन। यहाँ जो भी आप बोलिए, दरोगा है, एसपी है, यहाँ पे कोई सुनवाई नहीं है। इसी के विरुद्ध लोग बैठे हैं। आज इतना दिन हो गया, दो महीना हो गया, हम लोग भी लगे हैं, हमने क्वेश्चन भी डाला, हम लोगों बड़े-बड़े लोगों से मिले भी अपने पार्टी के कि इस समाधान का कैसे समाधान, इस जो समस्या का समाधान कैसे निकाला जाए। हम ये चाहते हैं। देखने बैठने को तो हम भी बैठ जाएंगे एक महीना आके, लेकिन क्या बैठने से समाधान हो जाएगा? आप बताइए हमको। सिर्फ बैठे रहने से समाधान नहीं होगा। लोग तो यहाँ बैठे ही हुए हैं, काम करना है हम लोगों को, हम लोग प्रतिनिधि हैं, हम लोग जनप्रतिनिधि हैं। तो देखिए भैया, ये तो अब हम आपके माध्यम से बताना चाहेंगे सरकार को कि ऐसा तो नहीं चलेगा कि आप इतना जंगल राज आ जाए कि आप घर में घुस घुस के मारिए और लोग कुछ ना करें, ये नहीं चलेगा। हम लोग इस सरकार का विरोध करते हैं। हम लोग मुख्यमंत्री जी से आपके द्वारा हम निवेदन करना चाहेंगे, इतने दिन से क्यों नहीं, हम क्वेश्चन भी डाले, मेरे क्वेश्चन को पुट नहीं किया गया, क्यों? हम जानना चाहते हैं क्यों नहीं पुट किया गया। और एक यही नहीं, एक एक मेरे क्षेत्र में भी एक हुआ है, वहाँ का भी क्वेश्चन डाले, वहाँ का भी क्वेश्चन पुट नहीं किया गया, क्यों नहीं किया गया? क्या चाहते हैं आप लोग? अगर हम यहाँ से इस स्तर से नहीं, अब हम ऊपर के लेवल तक जाएंगे। हम यही बताना चाहते हैं, हम ऊपर की तरह तक हम आश्वासन, देखिए इतना दिन हो गया भैया, हम सिर्फ आश्वासन नहीं दे सकते हैं। हम इन लोगों को झूठा आश्वासन दे के नहीं जाएंगे कि इतना दिन हो गया, कल तक आपका आपका समस्या जो भी प्रॉब्लम है उसका समाधान हम कर देंगे, ऐसा नहीं है। ये वक्त लगेगा, ये सरकार नहीं सुन रही है, हमको इसको सुनाना है, हमको अपना आवाज़ वहाँ तक पहुँचाना है। और ये जिस भी मीडिया से हो, जाके हो, मिल के हो, वो हम करेंगे।
क्या लगता है मैडम कि अब सरकार अंधी बहरी या गूंगी तीनों बन चुकी है?
अरे एकदम आप एकदम सही बोले, अंधी बहरी गूंगी आप जो बोले वही सरकार है यहाँ की, कोई सुनवाई नहीं। आप आप सोचिए, एक जनप्रतिनिधि जाते हैं या फ़ोन से बात करते हैं तो उसका ना रिस्पॉन्स भी नहीं अच्छे से देते हैं लोग। हम लोग क्यों हैं? जनता के लिए हैं। हम आवाज़ उठाएं। हम दो महीना पहले आए थे, हमारे चाचा जी और करीब आठ लोग हमसे मिलने आए थे। हम उनको बोले थे आप निश्चिंत होकर जाइए, हम करेंगे, हम कुछ ना कुछ ज़रूर करेंगे। और एक ये नहीं है कि एक आप सामू किसी भी समाज को लेके और अंदर घुस के पीट दिए। आप घर में एक बूढ़ी औरत है नौ सौ वर्ष की, उनको पीट दिए, लड़की है पीट दिए, बच्चा है मार दिए जाके, क्यों? क्या किया, क्या गलती है उन लोगों की, ये बताइए। क्योंकि वो गलत गलत चीज़ के लिए आवाज़ उठा रहे थे, गलत चीज़ के लिए आवाज़ उठाते, आप जाके घर में घुस के पुलिस मार देगी? ऐसा कभी दो साल में नहीं हुआ, ये पहली बार मेरे क्षेत्र में हुआ है। कि शराबबंदी के खिलाफ हम लोग भी नहीं हैं, हम लोग भी जनता का भला चाहते हैं और कोई महिला नहीं चाहेगी कि शराब आए वापस, लेकिन एक शराबबंदी का नियम कानून लॉ होता है, प्रॉपर लॉ। अगर आप उस लॉ को नहीं निभा सकते हैं तो आप बंद कर दीजिए। आप अगर लॉ को चलाना है तो आप उसमें संशोधन कीजिए, उसमें सुधार लाइए और यहाँ जहरीली जहरीली शराब जो बिक रही है वो ना बिके, बंद हो, ये कीजिए। आप एक बात बताइए, हमारे जो डिप्टी सीएम हैं उनका कहना था कि शराब आ रही है यहाँ से वहाँ से।
यूपी से, हरियाणा से। तो आप बताइए, पुलिस तो आपकी है बॉर्डर पे, वो क्या कर रही है? वो क्या झाल बजा रही है? आप रोकिए उसको, आप अंदर आने से रोकिए, आप जो जहरीली शराब बन के बिक रहा है उसको बनाने से रोकिए। और एक और बात कहना चाहेंगे कि आप जो पूरी पुलिस फोर्स लगा देते हैं इसी काम में, तो बाकी जो क्राइम हो रहा है उस, उस वो कहाँ कौन कंट्रोल करेगा? जनता करेगी कि पुलिस ही करेगी? बाकी जो बलात्कार, लूट मार, ये देखिए ना आपके सामने लोग बैठे हैं, एक महीने से धरना कर दे रहे हैं, क्या हुआ?
एक घटना अभी भी घटी है मैम, एक घंटा पहले लगभग साढ़े नौ बजे सत्रह नंबर रोड पे खानपुर के पास एक कपड़ा व्यवसायी को लूट लिया गया है, उसके मोबाइल छीन लिया गया है, उसको बंदूक के रड से मारा गया है, पूरी तरह से वो घायल है, थाना में आवेदन भी दिया है उन्होंने, अभी भी जानकारी मिली है।
क्या क्या? जी जी जी। जी जी। जी, हम जाके इस चीज़ को देखते हैं।
जी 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 दिन दहाड़ा इस तरह से मामला हो रहा है।
अभी दिन दहाड़े मारा, हम तो अब बताएं कि ये जंगल राज है। ये तो अभी कितने सरकार को बने हुए कितने दिन हुए हैं और ये जंगल राज आ गया। चार महीने में ही जंगल राज आ गया है। दिन दहाड़े लोग मार रहे हैं और सिर्फ यही नहीं है, ये पूरे बिहार में हो रहा है और सरेआम लूट रहे हैं, पटना शहर में हो रहा है। आप तो गांव की बात करें ना, पटना शहर में सरेआम लूट ले रहे हैं लोग और दिन दहाड़े मार रहे हैं। अब पुलिस कुछ नहीं कर रही है। पुलिस को खाली लगाया जा रहा है शराबबंदी शराबबंदी, बस खाली यहाँ जाओ वहाँ पकड़ो, लेकिन उस वो भी पूरी तरह से कार्रवाई नहीं कर पा रहे हैं। क्या शराब बंद हुआ है? आप बताइए, क्या शराब बंद हुआ है? मिलना बंद हुआ है? आप जहाँ देखोगे वहाँ शराब मिल रहा है। तो
अगर मेरे मीडिया के द्वारा शराब माफिया को एक्सपोज किया जाता है, जो कि ये प्रशासन की काम है, उसके बाद अगर कहीं से भी अगर मीडिया के द्वारा एक्सपोज किया जाता है तो उनके ऊपर जो है टोंट कसा जाता है, प्रशासन के द्वारा दबाव दिया जाता है, एफआईआर दर्ज किया जाता है। इस संबंध में आप क्या कहना चाहेंगे?
ये तो सरेआम गलत है। लोग, जनता, मीडिया जो भी है वो सरकार का भला चाहती है। वो चाह, आपने ही कहा है, आपका ही कहना है कि अगर कहीं शराब बिक रहा है, कहीं बन रहा है तो आप उसको पुलिस में बताइए। तो आप उसी के अगेंस्ट कार्रवाई कैसे कर सकते हैं? आप उसी को कैसे मार सकते हैं? ये क्या ये ये शासन है? ये जंगल राज नहीं तो और क्या है? आप देखिए, हम लोग तो भाई ऊपर जाके अपना शिकायत दर्ज करा सकते हैं, लेकिन हमारी शिकायत कोई सुनने वाला अभी इस प्रशासन में नहीं है। ये हम खुल के बोल रहे हैं, हमारा शिकायत कोई नहीं सुन रहा है। मेरी सबसे बात हो चुकी है, लेकिन क्या आज इस आज तक इस केस पे कार्रवाई हुआ? नहीं हुई है कार्रवाई। लोग आज भी धरना दे रहे हैं, आज भी बैठे हुए हैं, परेशान हैरान कि एक दिन उन उनका लोग सुनेंगे। और हम लोग बड़े अपने अपने जो सीनियर नेता लोग हैं सबसे मिल रहे हैं और हम अपने ऊपर लेवल से भी जाके मेरा फिक्स किया है टाइम कल का, जाएंगे, मिलेंगे, गुजारिश करेंगे जल्द से जल्द इस प्रॉब्लम का, समस्या का समाधान किया जाए।
यहाँ एसपी साहब को आना चाहिए कि नहीं आना चाहिए?
बिल्कुल एसपी साहब को आना चाहिए, एसपी साहब को आना चाहिए, देखना चाहिए कि क्यों है। और देखिए पुलिस पुलिस बनी है जनता के लिए, हम बने हैं जनता के लिए। जनता हमारी है तभी हम हैं। आज वो पुलिस हैं किस लिए? उन्होंने क्या शपथ खाया था? पुलिस जब लेते हैं तो उनको एक शपथ खाना पड़ता है, आप लोगों को भी पता होगा क्या खाया था कि हम जनता का जो भी प्रॉब्लम होगा, जो भी पब्लिक का प्रॉब्लम होगा उसका सॉल्व सॉल्यूशन निकालेंगे, सॉल्व करेंगे, उनको जाके डंडे से मारेंगे नहीं। मेरा यही कहना है कि सबको आना चाहिए और आम आपके मीडिया के थ्रू निवेदन करना चाहते हैं सब प्रशासन को, पुलिस वाले को, सबको, प्लीज़ आइए और इस, इस प्रॉब्लम का, समस्या का समाधान कीजिए।